प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि स्वरों व स्वरों व व्यंजनों की सहायता से बारहखड़ी को अंग्रेजी में कैसे लिखा जाता है। देखिए और समझते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं क की। सामान्यतः जो व्यंजन होते हैं वो सारे आधे होते हैं। आधे के लिए हम इसे इस प्रकार प्रकट करते हैं। अगर इस क को पूरा लिखना हो तो इस प्रकार लिखा जाएगा। अब इस क में अ भी विद्यमान है, क में अ की मात्रा है अर्थात इसमें अ है, तब क को लिखा जाएगा के ए। क को के ए लिखा जाता है। तो यहाँ पर हम लिखते हैं के ए। अब अब हम का पर चर्चा करते हैं। का को हम पढ़ते हैं क प्लस आ, अर्थात के आ को हम ए ऐसा पढ़ा जाता है। का को के ए पढ़ा जाता है, को और का को सेम ही पढ़ा जाता है, तो इसे लिखेंगे के ए। अब आते हैं कि की को क्या लिखें। की को क्या लिखें। ई, इसमें क प्लस ई है तो क को के पढ़ा जाएगा, ई को आई पढ़ा जाएगा। तो की का संपूर्ण उच्चारण होता है के आई, तो यहाँ पर लिखेंगे के आई। ठीक उसी प्रकार इस वाली बड़ी वाली की को क्या लिखा जाएगा, इसे हम लिखते हैं क प्लस ई, क को के लिखा जाएगा, बड़ी वाली ई को डबल ई लिखा जाता है, तब इसका संपूर्ण उच्चारण के डबल ई होता है।
अब हम को पर चर्चा करते हैं। इसमें क प्लस ओ विद्यमान है। क को के पढ़ा जाएगा, ओ को यू पढ़ा जाएगा, तब इसका उच्चारण होता है के यू. अब को को क्या पढ़ा जाएगा? क प्लस ओ। देखिए, क प्लस ओ अर्थात क को के पढ़ा जाएगा, बड़ी वाली ओ को डबल ओ पढ़ते हैं। इसको का संपूर्ण उच्चारण होता है के डबल ओ। ठीक उसी प्रकार के को हम पढ़ते हैं क प्लस ए, अर्थात क ए को ई पढ़ा जाता है तो के ई इसका उच्चारण होगा। काई को हम पढ़ते हैं काई, क प्लस आई था के ए आई, ए ए का उच्चारण होता है ए आई। तो यहाँ पर के ए आई को को यहाँ पर हम पढ़ते हैं क प्लस ओ, अर्थात क को के पढ़ा जाएगा, ओ को ओ पढ़ते हैं। तो यहाँ पर इसका उच्चारण होगा के ओ। काउ को क्या पढ़ा जाएगा? क प्लस आओ, अर्थात क को के पढ़ा जाएगा, आओ को ओ यू, औ को ओ यू पढ़ा जाता है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम के ओ यू. अब आती है कंग। क को के पढ़ा जाएगा, क प्लस अंग, और अंग को ए एन पढ़ा जाता है। देखिए के ए एन। कह को क्या पढ़ा जाएगा? क प्लस अ। यहाँ पर क को के पढ़ा जाएगा, अ को ए एच पढ़ा जाता है। तब यहाँ पर हम लिखते हैं के ए एच। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day. आगे की जो बारी, जो आगे के ख, खा खी होते हैं, इसी प्रकार उन्हें भी बनाया जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.